नमस्कार दोस्तों, तो आप सबने मुझसे पूछा था कि बीएड के एग्ज़ाम में कैसे गुणवत्तापूर्ण उत्तर लेखन किया जाए, यानी कि क्वालिटी वाला आंसर, क्वालिटी आंसर राइटिंग कैसे किया जाए। तो देखिए, एक क्वेश्चन है लर्निंग एंड टीचिंग से, चूँकि मैं उसे पढ़ाता हूँ तो पहले मैंने उसे डील किया है। लर्निंग एंड टीचिंग से है और ये 2022 में आया हुआ क्वेश्चन है, पाँच नंबर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है? शिक्षण प्रक्रिया में, आपने यूनिट फोर पढ़ा होगा तो यूनिट फोर से ही है ये। शिक्षण प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका एवं कार्यों की विवेचना कीजिए। Discuss the role and function of a teacher in the teaching process. तो आपको समझ में आ गया होगा, तीन कीवर्ड है, एक शिक्षण प्रक्रिया यानी कि टीचिंग प्रोसेस, दूसरा है आपका शिक्षक की भूमिका और तीसरा है कार्य की विवेचना, यानी कार्यों की विवेचना उसकी करनी है। तो भूमिका क्या है, कार्य क्या है और शिक्षण प्रक्रिया क्या है। तो शिक्षण प्रक्रिया से शुरुआत करिए आंसर राइटिंग करना थोड़ा ऑथेंटिसिटी के साथ। देखिए क्या लिखा हुआ है, मतलब मैं कोशिश किया हूँ, आप इससे अच्छा भी लिख सकते हैं, सिर्फ मैं कोशिश किया हूँ कि थोड़ा लगे कि हाँ आंसर सही तरीके से लिखा गया है, पढ़ करके लिखा गया है। शिक्षण छात्रों को ज्ञान, कौशल और समझ प्रदान करने के लिए त्रिध्रुवीय यानी ट्राइपोलर एवं संरचित प्रक्रिया होती है। संरचित प्रक्रिया कैसे होती है, ऑर्गेनाइज प्रोसेस कैसे होती है? क्योंकि शिक्षण को ऑर्गेनाइज किया जाता है कि कब पढ़ाना है, कितना पढ़ाना है, क्या पढ़ाना है, ये सब सारी चीज़, इसलिए ऑर्गेनाइज प्रोसेस होता है ये। और छात्रों को ज्ञान, कौशल और समझ प्रदान किया जाता है इसके द्वारा। नेक्स्ट है, इसमें शिक्षक और छात्र दोनों की भूमिका होती है, जहां शिक्षक छात्रों को पाठ या प्रकरण केंद्रित ज्ञान और अनुभव साझा करते हैं, जबकि छात्र उस नए ज्ञान और कौशल और अनुभव को स्वीकार करते हैं और उसे समझते हुए अपना विकास करते हैं। यही तो होता है, जो आप टॉपिक पढ़ा रहे हैं या पाठ पढ़ा रहे हैं उसी पर केंद्रित आप ज्ञान या अपने अनुभव को दीजिएगा और बच्चे उसको लेंगे और स्वीकार करेंगे और अपना विकास करेंगे। इसी संदर्भ में क्लार्क ने कहा है कि शिक्षण उन गतिविधियों को संदर्भित करता है जो विद्यार्थियों के व्यवहार में परिवर्तन लाने के लिए डिजाइन और निष्पादित किया जाता है। तो इस तरीके से क्या हुआ, अपनी आंसर को आपने प्रमाणित किया। तो रिलेवेंट डेफिनेशंस को इस तरीके से आप ऐड कर सकते हैं। अब थोड़ा सा इनोवेशन लेके आइए अपने आंसर में, जो आपने ट्राइपोलर लिखा इसको थोड़ा इस तरह से दिखा दीजिए कि भाई एक तरफ टीचर होता है, फिर स्टूडेंट होता है, फिर सब्जेक्ट मैटर यानी करिकुलम होता है। सब्जेक्ट मैटर और स्टूडेंट के बीच में टीचिंग स्ट्रेटजी काम करती है और टीचर और स्टूडेंट के बीच में अंडरस्टैंडिंग, स्टूडेंट को समझा जाता है, टीचर स्टूडेंट को समझता है और उसी के हिसाब से टीचिंग स्ट्रेटजी बनाता है। और फिर सब्जेक्ट मैटर और टीचर कैसे डील करता है, मिस्ट्री ऑफ सब्जेक्ट मैटर, इसी के जो जो रहस्य होते हैं सब्जेक्ट मैटर का वो टीचर खोल देता है बच्चों को समझ करके, अपनी टीचिंग स्ट्रेटजी अपना करके। तो इस तरीके से आपने कम शब्दों में ज़्यादा बातें कह दी। अब देखिए आगे करते हैं उत्तर।
इसलिए अब ऊपर वाले से नीचे वाला कनेक्टेड रहना चाहिए, ऐसा। अब वहाँ आपने शिक्षण प्रक्रिया डिफाइन कर दिया, इसलिए इस संरचित प्रक्रिया में मैंने आपको बता दिया है कि कैसे संरचित यानी ऑर्गेनाइज प्रोसेस होता है। मैं शिक्षक की निम्न भूमिका संभव है। संभव क्यों है? क्योंकि ये सोशल साइंस के सब्जेक्ट हैं। संभव है इसलिए क्योंकि होगा ऐसा साइंस की तरह हम नहीं दावा करते हैं। सोशल साइंस में संभव है या हो सकता है, ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं। तो संभव है, क्या हो सकता है? एक सुविधा प्रदाता के रूप में। कैसे लर्निंग में टीचर एक सुविधा प्रदाता हो होता है, फैसिलिटेटर होता है। भाई बच्चा सीख रहा है तो थोड़ा उसको हेल्प करता है, मदद करता है कि ऐसे नहीं बेटा ऐसे सीखो। तो ये मार्गदर्शक के रूप में मार्गदर्शन करता है कि इस तरह से आप सीखेंगे, इस तरह से आप बनाएंगे, इस तरह से आप करेंगे। सलाहकार के रूप में सलाह भी देता है, गलत करता है या सही करता है सलाह देता है कि ऐसे ऐसे करना, ये मत करना कर सीखते समय, ये वाला चीज़। ज्ञान का संचारक यानी ट्रांसमीटर ऑफ नॉलेज और छात्र एवं करिकुलम के बीच मध्यस्थ यानी नेगोशिएटर के रूप में। तो इसमें से कोई एक भी उनकी भूमिका हो सकती है शिक्षण प्रक्रिया में, एक से अधिक भी हो सकती है। तो इसीलिए संभव है ऐसा लिखा गया है यहाँ पर। अब इसमें एक एक पॉइंट जो पाँच पॉइंट दिया गया है, इसमें आप एक एक दो दो लाइन लिखिएगा, वो मैंने आपको पॉइंट दे दिया है। अब इसी को फिर आगे बढ़ाइए। कनेक्टेड लगना चाहिए, ऐसा नहीं लगना चाहिए कि अलग अलग पैरा लिखा गया है। इसे ही शिक्षा मनोवैज्ञानिक लेव वाइगोत्स्की ने एम के ओ, किसे ही, ये जो शिक्षक की भूमिका है उसको एम के ओ यानी मोर नॉलेजेबल अदर कहा है। आपने लेव वाइगोत्स्की को पढ़ा होगा, उसके कंसेप्ट को यहाँ यूज कीजिए तो आपका आंसर गुणवत्तापूर्ण बन जाएगा। जो कौन, एम के ओ, जो सीखने वाले को स्कैफोल्ड अर्थात अपने ज्ञान एवं अनुभव से सीखने में मदद करता है, ताकि वह टीचिंग टॉपिक के, यानी कि जो आपका प्रकरण है पढ़ाने वाला, शिक्षण का प्रकरण है, तो टीचिंग टॉपिक के संदर्भ में विकास के निकटस्थ संभावित क्षेत्र, जिसको लेव वाइगोत्स्की ने जेड पी डी कहा था, तक पहुंच सके। अतः इस आधार पर शिक्षण प्रक्रिया में एक शिक्षक के निम्न कार्य हो सकते हैं। देखिए फिर से यहाँ पर सोशल साइंस है तो हो सकते हैं, संभव है, ऐसे शब्दों का हम प्रयोग करते हैं। अब लिखा हुआ है पहला क्या कार्य है, सर्वप्रथम पाठ्यक्रम योजना यानी करिकुलम प्लानिंग करते हैं, जिसमें छात्र के उम्र के अनुसार क्या सिखाना है, कितना सिखाना है, कैसे सिखाना है, परियोजना तैयार किया जाता है। आप करिकुलम को देखिएगा किसी भी क्लास के करिकुलम को तो आपको ये बात समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट है, फिर आपने करिकुलम तैयार कर लिया, प्लानिंग कर ली उसकी, फिर लेसन प्लान बताएंगे, क्योंकि करिकुलम से एक टॉपिक को तो एक बार में पढ़ाएंगे ना, तो लेसन प्लान आपने तैयार किया और रुचिपूर्ण तरीके से टॉपिक को बच्चों में हस्तांतरित करेंगे, ट्रांजैक्शन करेंगे। आप ट्रांजैक्शन ही तो करते हैं ना, आपके अंदर ज्ञान है तो आप ट्रांजैक्शन करते हैं बच्चों के दिमाग में ज्ञान को, ये समझ को या कौशल को, तो ये वाला चीज़ है। दूसरा, तीसरा क्या है, शिक्षण के दौरान छात्रों को विभिन्न तरीके से अभिप्रेरित करना एवं व्यक्तिगत भिन्नता का सम्मान करना। देखिए आप सब कुछ योजना अच्छे से बना लिए, करिकुलम अच्छा है आपका, लेसन प्लानिंग अच्छा है, रुचिपूर्ण तरीके से आप उसको प्रस्तुत भी कर रहे हैं, अपने नॉलेज को टॉपिक से रिलेटेड अच्छे से ट्रांजैक्ट भी कर रहे हैं, लेकिन बच्चे अभी प्रेरित नहीं हैं, मोटिवेटेड नहीं है सीखने के लिए, रेडी नहीं है, तो वो सफल नहीं हो पाएगा। आपका ना शिक्षण सफल हो पाएगा, ना आप इफेक्टिव यानी कि प्रभावशाली शिक्षण कर पाएंगे, तो शिक्षण प्रक्रिया अच्छा नहीं हो पाएगा। इसलिए अभी प्रेरणा बहुत ज़रूरी है।
एवं व्यक्तिगत भिन्नता का सम्मान करना। आज इस बा, ये बात तो सब लोग जानता है कि एक क्लास में कई बच्चे हैं तो सबके सीखने के तरीके अलग अलग हैं, तो इसलिए सब सबके सीखने के तरीके के या सबके गुणों के, कोई बच्चा किसी चीज़ में तेज़ है, कोई बच्चा किसी चीज़ में तेज़ है, तो उसके इंडिविजुअल डिफरेंस का हम सम्मान करें, रिस्पेक्ट करें एक टीचर के तौर पे। ये वाला मामला one size fit for all वाली बात हम ना करें क्लास में, ताकि रियल टैलेंट को हम पहचानें अलग अलग क्षेत्र में। नेक्स्ट है छात्रों का मूल्यांकन करना और प्रगति को मापना। अब मूल्यांकन भी एक तरीके का नहीं होना चाहिए। हो सकता है कोई बच्चा बोल के अच्छे से बता सकता हो, इसलिए इंटरव्यू रखा जाता है। कोई बच्चा लिख के बता सकता हो, इसलिए राइटिंग रखा जाता है। कोई बच्चा करके बता सकता हो अच्छे से, आपने जो सिखाया करके, तो इसलिए प्रोजेक्ट मेथड का हम प्रयोग करते हैं। तो ये कई तरीके के मूल्यांकन पद्धति को हम अपनाएं। ये जब आप ट्रांजेक्ट कर रहे हैं क्लासरूम में टॉपिक को तब। फिर नेक्स्ट है सहज व मधुर संबंध बनाना और मार्गदर्शन एवं सहयोग प्रदान करना। अब टीचर और स्टूडेंट के बीच में संबंध ही अगर सहज या मधुर नहीं रहेगा, सरल नहीं रहेगा, तो बच्चे अपने को खुल, अच्छे से खुल नहीं पाएंगे बच्चे शिक्षक के सामने, और जब खुल नहीं पाएंगे तो अपनी समस्या बता नहीं पाएंगे, समस्या नहीं बता पाएंगे सीखने में तो वो अच्छे से सीख नहीं पाएंगे और इफेक्टिव टीचिंग यानी कि प्रभावशाली शिक्षण आपका नहीं होगा, तो शिक्षण प्रक्रिया कहीं ना कहीं बाधित हो जाएगी। तो इस तरीके से ये पांच पॉइंट है, आप और भी लिख सकते हैं, इसको अच्छे से आप डील कर सकते हैं। निष्कर्ष, शिक्षण प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका उत्कृष्ट शिक्षा प्रदान करने में महत्वपूर्ण है। इसका मुख्य उद्देश्य छात्रों को ज्ञान, सूक्ष्म बुद्धि, सामाजिक कौशल प्रदान करना है, जो छात्रों के सफल विकास में मदद करती है ताकि वे अपने जीवन में सफल हो सके। अब यहाँ पर आप किसी एक महापुरुष के कथन को भी आप लिख सकते हैं। मैंने, मैं यहाँ लिखने के लिए भूल गया हूँ, आप खोजेंगे तो आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से आप पहले से प्रैक्टिस करेंगे तो वहाँ पे आप लिख पाएंगे अच्छे से। ये एक मतलब एक आपको सैंपल दे दिया गया है, आप इससे अच्छा भी लिख सकते हैं, आंसर, आंसर राइटिंग कर सकते हैं। तो उम्मीद है आप समझ पाए होंगे। तो ठीक है, फिर मिलते हैं नए क्वेश्चंस के साथ। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करिए तो अच्छा आपकी तैयारी अच्छी हो जाएगी। Thank you.